राधे राधे, जय श्री कृष्णा। kahani sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। भक्तों, आज की वीडियो में हम magh purnima snan दान व शुभ मुहूर्त जानेंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार चार फरवरी रात नौ बजकर उनतीस मिनट से पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होकर पाँच फरवरी रात ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगी। पाँच फरवरी को सूर्य उदय के समय पूर्णिमा तिथि होने के कारण यह पर्व पाँच फरवरी को मनाया जाएगा। आइए जानें स्नान दान का शुभ मुहूर्त। इस माघ पूर्णिमा को माघी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान का हमारे शास्त्रों में विधान पाया जाता है, जिससे हमें अच्छे पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इस बार दो हज़ार तेईस में magh purnima पर पुष्य योग सहित चार शुभ योग भी बन रहे हैं। magh purnima को ढाई घंटे से अधिक समय तक भद्रा है। यह अशुभ योग सुबह सात बजकर सात मिनट से दस बजकर चवालीस मिनट तक रहेगा। magh purnima को स्नान दान करने से हमें दस हजार अश्वमेध यज्ञ के पुण्य फल की प्राप्ति होती है। magh purnima को प्रयागराज संगम में स्नान करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन लक्ष्मी नारायण को प्रसन्न करने के लिए श्री सत्यनारायण vrat katha का भी आयोजन किया जाता है। वह रात में चंद्रमा और माता लक्ष्मी की पूजा करने से अच्छे धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। इस पूर्णिमा पर शुभ योग में आसान से उपाय द्वारा आप श्री हर विष्णु व भगवती लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। magh purnima पर स्वयं श्री हर जल में निवास करते हैं। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने से भगवती लक्ष्मी सहित श्री हर की कृपा प्राप्त होती है। लक्ष्मी जी की कृपा से धन यश के साथ साथ उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। माघ मास के महीने में श्री हरि के साथ धन की देवी लक्ष्मी की पूजा करने से घर में सुख शांति का वास होता है। इस दिन धन की देवी लक्ष्मी को पीले व लाल रंग के पुष्प अर्पित कर खीर का भोग लगाने से वे प्रसन्न होती हैं। इस दिन स्नान कर वस्त्रों में कंबल का दान करना चाहिए। इसके अलावा तिल, घी, गुड़, नमक, गाय अन्न दान करने से बत्तीस गुना पुण्य फल की प्राप्ति होती है। magh purnima या विशेष पर्वों पर दीप दान करना अति शुभ फलदायी माना जाता है। दीप दान का मतलब किसी धार्मिक स्थान में स्नान कर बहते पानी में दीपक जलाकर प्रवाहित करना या देव स्थान किसी मंदिर में दीपक जलाना दीपदान कहा जाता है। ऐसा करने से देवी देवता प्रसन्न होते हैं।
इस दिन हरिप्रिया तुलसी के नीचे दीपक जलाने से लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त होती है। magh purnima को विधिवत लक्ष्मी जी की पूजा श्री सूक्त का पाठ करने से लक्ष्मी प्रसन्न होकर आशीर्वाद देती हैं। इस दिन पितरों का तर्पण करने से वे अति प्रसन्न होते हैं और उन्हें स्वर्ग की प्राप्ति हो मुक्ति मिलती है। यह सबसे बड़ा पुण्य का कार्य है। पितरों के आशीर्वाद से धन संबंधी बाधाएं दूर होकर सुख समृद्धि प्राप्त होती है। magh purnima के दिन पीपल वृक्ष पर माता लक्ष्मी जी का आगमन होता है। इस दिन पीपल को जल अर्पित कर उसकी परिक्रमा करने से लक्ष्मी प्रसन्न हो धन संपत्ति में वृद्धि करती हैं। पूर्णिमा तिथि को चंद्रदेव अर्थात चंद्रमा को खीर अर्पित करने से धन वैभव की प्राप्ति होती है। पूर्णिमा को धन की कामना रखने वाले व्यक्तियों को भगवती लक्ष्मी जी को कौड़ियां अर्पित करने से आर्थिक तंगी दूर होती है। ग्यारह कौड़ियों को हल्दी में रंग कर भगवती लक्ष्मी जी को अर्पित करें। सुबह इन्हें लाल कपड़े में बांधकर धन रखने वाले स्थान अर्थात तिजोरी में रख दें। इस प्रकार आप भी magh purnima को पुष्य नक्षत्र में ये आसान से उपाय कर भगवती लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने का मौका न गंवाएं। तो भक्तों, ये थी हमारी आज की प्रस्तुति। अगर आपको हमारी प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।